हेलो दोस्तों, रिसेंटली एक काफ़ी अच्छी रिसर्च हुई थी जिसके अंदर ये दिखाया गया कि जितने भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है वो मार्केट के अंदर एंट्री तो सही टाइम पे करते हैं, जिससे वो बुल रन के अंदर अपने मैक्सिमम पैसे बना लेते हैं। लेकिन जैसे ही बेयर रन आना शुरू हो जाता है, उनके जो रिटर्न है वो अप टू 30 से 40% के आसपास करेक्ट कर जाते हैं और जो उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न बनाए होते हैं वो पूरी की पूरी तरीके से वैनिश हो जाते हैं और वो वापस से उन्हीं एवरेज रिटर्न के ऊपर आ जाते हैं जो होता है 14 टू 17% के सीएजीआर के रिटर्न। ऐसा क्यों होता है और वो कौन सी ऐसी गलतियाँ करते हैं जो कि अगर आप नहीं करोगे तो जो आपका रिटर्न है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बढ़ पाएँगे। कुछ ऐसी चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा जो शायद इस समय पे यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है या आपको बेवकूफ बनाया गया है आज तक कि भाई ये ये चीजें मत करना वरना आपके जो रिटर्न है वो बहुत ज्यादा गिर जाएँगे। मेरा नाम है abhishek_upadhyay, आप देख रहे हो CoffeeThinkers। शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले इस मिस्टेक की ऑल टाइम एसआईपी करनी चाहिए। अगर आप stock market को उठा करके देखोगे और ये सोचोगे कि भाई मैं कभी भी घुस जाऊँ मार्केट के अंदर, कभी भी रिटर्न बनेंगे मेरे, अगर मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ तो मेरे एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न बनेंगे, ऐसा नहीं होता और stock market ऐसे काम नहीं करती। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, जो एसआईपी होती है आपको उसको समझना पड़ेगा। एसआईपी का मेन मतलब क्या है। एसआईपी का मतलब है सिस्टमैटिक investment प्लान। इसका एक सिंपल सा मतलब ये है कि मार्केट कभी भी ऊपर हो या नीचे आपका पैसा जाना चाहिए। लेकिन एसआईपी आपको कभी भी ये नहीं कहती कि भाई आप जाकर के ऐसे स्टॉक या ऐसे म्यूचुअल फंड में तब इन्वेस्ट कर दो जब वो ऑल टाइम हाई के आसपास है। अगर आप किसी भी स्टॉक या किसी भी म्यूचुअल फंड, किसी भी इंडेक्स के अंदर तब इन्वेस्ट करने की कोशिश करोगे जब वो ओवर वैल्यूड है या अपने ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो उस केस के अंदर आपको शॉर्ट टर्म में हैवी करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, because all time high के आसपास प्रॉफिट बुकिंग आती है। वहीं पे अगर आप वहाँ पे इन्वेस्ट करते हो ऑल टाइम हाई के आसपास तो वहाँ से जो growth है वो आपकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं हो पाती। इसका एक बेसिक एग्जांपल मैं देता हूँ। काफी सारे लोग इस समय पे बुलिश थे, आ, स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट करना है, स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट करना है। सिर्फ और सिर्फ 3 से 4 दिन के अंदर स्मॉल कैप के अंदर अप टू 10% का करेक्शन देखने को मिला और वहाँ पे हाहाकार मच गया था। और वो जो हाहाकार मचा था वो किनने बनाया था? उन्होंने नहीं बनाया था जिन्होंने नीचे खरीदा है, अभी तक वो प्रॉफिटेबल हैं। ये सारा का सारा रोना पीटना उन लोगों ने शुरू करा था जिन्होंने स्मॉल कैप को ऑल टाइम हाई के आसपास खरीदा था और वो ये सोच रहे थे कि जिस हिसाब से ये इंडेक्स चल रहा है उसी हिसाब से ये पूरे के पूरे टाइम चलता रहेगा। तो जो रिटेल इन्वेस्टर घुसता है कि भाई मैं मार्केट के ऑल टाइम हाई पे इन्वेस्ट कर दूँ because मैं एसआईपी कर रहा हूँ, मैं तो you know मेरे पास कवच आ गया है अर्जुन का, अब तो कुछ भी हो जाए मेरे को तीर नहीं लगेगा। लेकिन भाई अगर आप एसआईपी को कवच की तरह सोच रहे हो तो वो एग्जैक्टली कवच नहीं होता, वो एक तरीका है investment का जहाँ पे आपको एवरेज आउट रिटर्न मिलते हैं लॉन्ग टर्म के अंदर। लेकिन अगर आप स्मार्ट तरीके से इन्वेस्ट नहीं करोगे तो जो एवरेज आउट रिटर्न है वो आपको बिलो एवरेज रिटर्न मिलेंगे। इसी वजह से काफी सारे ऐसे अंडर परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड्स होते हैं जहाँ पे कुछ लोग सही टाइम पे इन्वेस्ट करते हैं, अच्छे रिटर्न बना पाते हैं। वहीं पे वही अंडर परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड होते हैं जहाँ पे जो नॉर्मल एसआईपी वाले बंदे होते हैं उनको अंडर परफॉर्मेंस से भी बिलो रिटर्न मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वो स्ट्रैटेजी नहीं समझते कि भाई एसआईपी का मतलब क्या है। वो एसआईपी का मतलब ये समझते हैं हर समय पे इन्वेस्ट करते रहो, लेकिन एसआईपी के अंदर बहुत सारे तरीके होते हैं जिससे आपके रिटर्न एक्स्ट्राऑर्डिनरी बढ़ सकते हैं। ये हम नॉर्मली अपने चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज जिससे LONG TERM INVESTORS ज्यादातर केसेस में पैसा बर्बाद करते हैं कि वो कभी भी म्यूचुअल फंड के अंदर सेलिंग ही नहीं करते या उसे बेचते ही नहीं है। अगर आप किसी भी फंड मैनेजर से जाकर के पूछोगे या किसी भी म्यूचुअल फंड एडवाइजर से जाकर के पूछोगे कि भाई मुझे क्या खरीदना है, वो आपको 100 ज्ञान दे देंगे, लेकिन वो पूछेंगे भाई ये मेरे पास 5 चीजें हैं, मुझे क्या बेचना है, वो आपको कभी भी ज्ञान नहीं देगा। इवन अगर आप यूट्यूब पे ऊपर भी जाओगे तो आपको हर एक इंसान ज्ञान दे रहा है कि खरीदना क्या है, वो आपको कभी भी ज्ञान ये नहीं देगा कि भाई बेचना क्यों है, क्योंकि आपको हमेशा ये बताया जाता है कि भाई खरीद लो, खरीद लो, खरीद लो, लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा और लॉन्ग टर्म में पैसा बन जाता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में पैसा सिर्फ और सिर्फ एवरेज बनता है। अगर आपको अबव एवरेज रिटर्न चाहिए तो उसके लिए आपको स्ट्रेटेजीज यूज करनी पड़ती है। अब ज्यादातर लोग ये पूछेंगे भाई लॉन्ग टर्म का मतलब क्या है, लोग लॉन्ग टर्म के लिए क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लोग हमेशा सजेस्ट लॉन्ग टर्म ही क्यों करते हैं, आपको क्या कुछ ज्यादा पता है? पहली चीज, जब भी आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो तो जो आपका रिस्क होता है वो टाइम ज्यादा होने की वजह से मिटिगेट हो जाता है कि भाई अगर मार्केट गिर गई किसी भी रीजन की वजह से तो आपका जो रिस्क है वो कम हो जाएगा, क्योंकि आपके पास लंबा टाइम है इन्वेस्ट करने का। सेकंड चीज, जब आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हो तो जो फंड एडवाइजर्स हैं उनकी कमीशंस बहुत ज्यादा बनते हैं म्यूचुअल फंड में, इसीलिए वो कहते हैं भाई लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करो। थर्ड चीज, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते रहोगे तो जिसने भी आपको म्यूचुअल फंड सजेस्ट करा है वो आपको ये नहीं बोल सकता भाई ये फंड तो गलत हो गया, इसको बेच करके निकल जाओ, क्योंकि वो ये बोलेगा सबसे पहले आप किसी तो पूछोगे भाई कैसा ये फंड, क्यों चलेगा या नहीं चलेगा, वो आपको कोई रीजन नहीं देगा कि भाई चलेगा तो क्यों चलेगा, नहीं चलेगा तो क्यों नहीं चलेगा, लॉन्ग टर्म में चलेगा तो क्यों चल सकता है। वो आपको बोलता रहेगा यार मैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ, या आपने इन्वेस्ट किया ना लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्ट करता रहो, उससे कभी पूछो कि भाई लॉन्ग टर्म में क्यों चलेगा, रीजन क्या है ये बताओ, तो वो कभी आपको रीजन नहीं बताएगा। तो इसी वजह से जो ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग का गेम है ये बेवकूफ बनाने के लिए किया जाता है। अगर आपको सही तरीके के पैसे चाहिए तो भाई time to time profit booking करनी पड़ेगी। जब मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है, आपके पोर्टफोलियो में एक अच्छा खासा गेन दिख रहा है, वहां पे बेचो, वहां पे प्रॉफिट बुक करो। जब आपको चीजें थोड़ी सी ओवर वैल्यूड दिख रही हैं वहां पे बेचो, वहां पे थोड़े से प्रॉफिट बुक करो। अगर एक म्यूचुअल फंड अच्छे तरीके से ग्रो नहीं कर पा रहा, वो अंडर परफॉर्म दे रहा है, आपकी इन्वेस्टिंग स्टाइल से मैच नहीं कर रहा, तो जबरदस्ती उसके साथ नहीं रहना है, उसको बेचो और निकल जाओ। इसी वजह से अगर आप देखोगे जो अपने पोर्टफोलियो को जल्दी से बेच करके निकलते हैं ना, वो ज्यादा पैसा कमाते हैं। ज्यादातर ये चीज देखी गई है कि जो अपने लॉसेस को नहीं काटना सीखते, जो अपने अंडर परफॉर्मेंस वाले म्यूचुअल फंड या स्टॉक को बेचना नहीं सीखते, लॉन्ग टर्म में उनका बहुत बड़ा लॉस होता है, because compounding इतनी गंदी तरीके से हिट होती है जितनी तरीके से कुछ और नहीं होती। अगर आपके पोर्टफोलियो में आपको 10 से 20% का लॉस दिख रहा है, लेकिन उसी के साथ साथ आपको एक ऐसी अपॉर्चुनिटी दिख गई, ऐसा म्यूचुअल फंड या ऐसा सेक्टर या फिर ऐसा स्टॉक जो कि आपको लगता है बहुत तेजी से ग्रो करेगा, तो जो 20% का लॉस है उसको काटो, बेचो और दूसरे स्टॉक या म्यूचुअल फंड में लगा दो जहां पे growth ज्यादा है, वो आपके लिए रिकवर कर जाएगा। वहीं पे अगर आपको लॉस हो रहा है तो जरूरी नहीं है वो स्टॉक या वो म्यूचुअल फंड से आपको पैसा कमाना है, बेचो, किसी और में जाओ।
प्रॉफिट बुकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉस बुकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, सही टाइम पे एग्जिट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे सही टाइम पे एंट्री करना। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। अगर आप सिर्फ बोलोगे कि एसआईपी और लॉन्ग टर्म से पैसा बन जाएगा मेरा, भाई एवरेज बनेगा। अगर एवरेज बनाना है तो गुड टू गो, आप डेफिनेटली ये चीज़ कर सकते हो। थर्ड वो है सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना। अगर एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर जो कहता है भाई मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करता हूँ, तो उसको ये समझ नहीं आता कि लॉन्ग टर्म investment का मतलब क्या होता है। लॉन्ग टर्म investment का मतलब ये है कि आप मार्केट में कितने दिन तक टिके हुए हो, ना कि किसी स्टॉक या किसी म्यूचुअल फंड में कितने समय तक टिके हुए हो। अब अगर आप एक ऐसी कंपनी में फंस गए लेट सपोज जिसके फंडामेंटल्स खराब हो गए किसी भी रीजन की वजह से, जिसके प्रमोटर ने घपलेबाजी कर दी, उसके ऊपर ईडी की रेड पड़ गई, उसका जो प्रमोटर है वो भाग गया, उसके उसके जो म्यूचुअल फंड मैनेजर है उन्होंने कुछ अच्छा काम नहीं करा, अंडर परफॉर्मेंस है, और आपने एक चीज सीखी है कि भाई मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, तो भाई लॉन्ग टर्म में कुछ नहीं बनेगा, बनेगा सिर्फ और सिर्फ घंटा। तो इसी वजह से अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो सेंसिबली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग काम करती है कि भाई आपको समझ आना चाहिए कि अंडर परफॉर्मेंस है तो क्यों है, growth आएगी तो क्यों आएगी, ये स्टॉक नीचे गिरा है तो क्यों गिरा है। तो इसको देख करके ही आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग ही अगर आप करते रहोगे तो भाई एवरेज रिटर्न मिलेंगे। उसी के साथ साथ जब आप कहते हो लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हैं तो उसके बीच बीच में ना काफी ईजी मनी के ऑप्शन आते हैं। जैसे आज से दो साल पहले के आसपास जब मार्केट कंसोलिडेशन में थी तो वहां पे चैनल ट्रेडिंग काफी अच्छे तरीके से काम करती थी। मार्केट एक जगह जाके सपोर्ट लेती थी, यहाँ पे हमें क्या करना होता था, बेचना होता था, मार्केट ऊपर जाती थी, यहाँ पे आपके दस बारह परसेंट के गेन बनते थे। और ये मैंने काफी बार बताया भी है अपने दूसरे चैनल के ऊपर, और वहां पे भी हमने काफी पैसे बनाए थे। दूसरी चीज, मार्केट के अंदर हमेशा स्विंग के ऑप्शन होते हैं, तो हमेशा लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट नहीं करना। इसको कहते हैं सैटेलाइट वे ऑफ इन्वेस्टिंग, कि आपका एक कोर पोर्टफोलियो है जहां पे आपने अच्छे पैसे इन्वेस्ट करे हुए हैं, जहां पे आप कह रहे हो कि भाई यहां से मेरा पैसा बनेगा। दूसरा पोर्टफोलियो वो होता है जहां पे आप सैटेलाइट यूज करते हो, जो सैटेलाइट की विंग्स होती है ना, छोटी छोटी सी निकली हुई, वो उसमें क्या करते हो आप कि आप कुछ ऐसे स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड या इंडेक्स या स्टॉक्स खरीदते हो जो एक अच्छे वैल्यूएशन के आसपास है। आपको पता है कि इस इंडस्ट्री में growth नहीं है, आपको ये भी पता है फंडामेंटली ये शायद इतने अच्छे नहीं है, लेकिन आपको ये पता है कि इतने करेक्ट हो चुके हैं, यहाँ से शॉर्ट टर्म में स्विंग आ सकता है। जैसे आप बैंकिंग को मान सकते हो इस वहां पे, जैसे आप IT को मान सकते हो, जैसे एक टाइम पे स्मॉल कैप को मान सकते थे, तो वहां पे आपको स्विंग लेना है और निकल जाना है। जैसे डिफेंस को मान सकते थे, ऐसे ही सुजलॉन को मान सकते हो, जेपी पावर, ये कैसे स्टॉक्स हैं जो सस्ते से सस्ते प्राइस पे खरीदो, एक स्विंग लो, सौ परसेंट के आसपास की भी हो सकती है वो स्विंग, और उसको बेचो और निकल जाओ। तो अगर आप सिर्फ ये सोचते हो कि भाई मैं लॉन्ग टर्म में वेल्थ बनाऊंगा, लॉन्ग टर्म में शायद आप एवरेज रिटर्न बना भी लो, बट वेल्थ बनाना बहुत मुश्किल है अगर आप म्यूचुअल फंड के थ्रू जा रहे हो। सेकंड चीज, अगर आपके पास छोटा पैसा बनाने का स्कोप है ना, जहाँ पे आपके तीस चालीस परसेंट आसानी से बन जाते हैं विद इन अ ईयर, ये बहुत अच्छे रिटर्न्स होते हैं। और अगर आप उसको सही टाइम पे टैप कर पाओ तो आपके काफी अच्छे रिटर्न बनते हैं। सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग से कुछ नहीं होता भाई, अगर हम शॉर्ट टर्म में पैसा बना सकते हैं तो वो क्यों ना बनाए। इसलिए सेक्टोरल फंड्स भी अच्छे होते हैं कई केसेस में, इसी तरीके से थीमेटिक फंड्स भी काफी अच्छे होते हैं, इसी तक की तरीके से स्विंग वाले स्टॉक्स भी अच्छे होते हैं।
बट उसके पीछे की स्ट्रैटेजी अलग होती है, वो आपको सीखनी पड़ेगी, वो आपको समझनी पड़ेगी। अगर आप चैनल देखते हो तो काफी कुछ आपको पता चलेगा ही। जैसे रिसेंटली हमने IT में लेने की कोशिश करी थी, अब हम बैंकिंग में लेने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर आप अभी तक यहाँ पे बने हुए तो आपको मैं फोर्थ बोनस टिप देता हूँ कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को समझो कि भाई कौन सी चीज आप किस प्राइस के ऊपर खरीद रहे हो। तो सबसे पहली चीज आपको ये समझनी है कि यहाँ से गिरावट होगी तो कितनी हो सकती है। एक बेसिक एग्जांपल, अगर आप बैंकिंग लेते हो तो गिरावट वहां से 10% की है, अप मूव वहां से 40% का है, तो रिस्क 10% का है, गेन 40% का, तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में है। वहीं पे अगर आप एक काफी ओवर वैल्यूड चीज खरीदते हो, मार्केट के ऑल टाइम हाई पे खरीदते हो, जहां पे उससे ऊपर जाने के चांसेस कम हैं, नीचे आने के चांसेस ज्यादा हैं, वहां पे रिस्क ज्यादा है। तो कोशिश करो आपके जो रिवॉर्ड्स हैं वो ज्यादा हो, तभी आपका पैसा ज्यादा बनेगा। अगर आप हमेशा ऑल टाइम हाई पे खरीदोगे तो आपको ऑल टाइम और ऊपर बेचना पड़ेगा, तभी पैसे बनेंगे। तो इसी वजह से कोशिश करो कि आपको डिस्काउंटेड प्राइस पे चीजें मिले। असली पैसा एक रिटेल इन्वेस्टर सिर्फ तब कमाता है। I hope आपको ये mistakes पता चल गई होंगी कि भाई कौन-कौन सी आपको नहीं करनी है। वीडियो पसंद आती है ऐसी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। और I know मैंने काफी सारे मिथ आपके तोड़े होंगे, काफी सारे नए कॉन्सेप्ट शायद आपने सीखे होंगे। वीडियो पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कौन सी चीज आपको पता थी, कौन सी चीज पता नहीं थी, कौन सी चीज अच्छी लगी या फिर कौन सी चीज आपको बुरी लगी। Thank you so much for watching this video. Tata, bye, signing off.